पूर्ब मंत्री एवं कॉंग्रिस के फायर ब्रांड नेता मेजर विजे सिंग मनकोटिया ने एक खास मुलाकात के दुरान कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि मुखे मंत्री वीर भद्दर सिंग के तानाशाहर रवये के कारण कॉंग्रिस के बड़े नेता भाजपा में शामिल होने को मजबूर हैं उन्होंने कहा कि मुखे मंत्री वीर भद्दर सिंग ने सुखराम की वज़े से ही उनके परिवार को इतना लताड़ा क्योंकि मुखे मंत्री वीर भद्दर सिंग किसी वक्त समझते थे कि अगर कोई नेतर तो उनको चुनौती दे सकता है तो वो सिर्फ सुखराम है मनकोटिया ने कहा कि पंडित सुखराम की भाजबा में शामिल होने की बात तो ठीक है लेकिन मुक्य मंतरी की धर्मपतनी का जुंगा का जो परिवार है सारे का सारा परिवार भाजबा में शामिल हो गया है उन्होंने मुक्य मंतरी पर आरोब जड़ते हुए कहा कि वे ना तो अपना परिवार संभाल सकते हैं ना सरकार और ना ही अब पार्टी संभाल पा रहे हैं उन्होंने कहा कि आज कांगरिस के कुछ कैबनेट मंत्री और विधायक भी भाज़पा में शामिल होने जा रहे हैं उन्होंने कहा कि वीर भद्दर सिंग ने अपने स्वार्थ और कुर्शी के लिए कौंगरिस को खोखला कर दिया है बाचीत के दोरान मनकोटिया ने कहा कि वीर भद्दर सिंग ने मन बना लिया है कि वे तो जाएंगे और पार्टी को भी ले डूमेंगे उन्होंने कहा कि CBI और ED ने वीर भदर सिंग को गिर्फतार करने की पूरी तैयारी कर रखी है उन्होंने कहा कि वीर भदर सिंग ने संकल पर एरखा है कि अगर मैं नहीं तो और कोई भी नहीं कांगरिस को खत्म करके ही जाऊंगा इस बात को वे दिली में बैठे नेता अब तक नहीं समझ पाएं हैं और ये बड़े शर्म की बात है उन्होंने कहा कि अगर कांगरिस के नेता पाक दामन होते तो डरने की जरूरत नहीं होती उन्हेंने कहा कि वीर भद्दर सिंग ने कांगरेस पार्टी में सब के सब बंदवा मजदूर बना रखे हैं और वीर भद्दर सिंग कांगरेस को डुबाना चाहते हैं और इन चुनावों में कांगरेस को कुछ भी खासिल नहीं होगा तौर सर ये जो अभी जो हलात पैदा हो गए हैं कॉंगर्स के लिए जहां आज सुबा खबर आई या काल शाम को खबर आई कि श्री आनिल शर्मा जो इनके वीर बदे सिंग के कैबिनेट के मंतरी हैं वो और उनके पूजे पिता जी पंड़ सुखराम जी जो केंदर में भी मं लेता हैं कॉंगर्स के सारा परिवार ही बीचे पी में शामल हो गया तो मुझे कोई हरांगी नहीं हुई इसके चार पांच दिन पहले ये भी सूचना आई थी कि प्रतिबा सिंग जो वीर भदे सिंग जी धर्म पतनी हैं और M.P. भी रह चुकी हैं मंडी की कि उनके परिव जो जुनगा का परिवार है वो भी सारा का सारा परिवार B.J.P. में शामल हो गया तो मुझे लगा कि ये जो इनकी ताना शाय है वीर बदे सिंग की इसको बर्दाश करने के भी कोई हद होती है सीमा होती है और ये जब किसी को जलील करने पर उतराते हैं तो फिर कभी समचत है जो खुद हाई कोर्स से बेल पे चूटा है जमानत पे है कल जेल भी जा सकता है उसको निर्सत्व सौम करके जब लोगों ने देखा कि और कोई और अल्टरनेटिव नहीं है विकलब नहीं है यही चलाएगा कॉंगर्स पार्टी को तो उन्होंने यह जुन्रने है बिल्कु को जॉइन करने के लिए त्यार हैं तो आप देखिए धीरे धीरे कॉंगर्स पार्टी की उपर की लीडरिशिप जो थी हिमाचर परदेश में राजे में वो तो पार्टी से दुखी होकर इस व्यक्ती से विशेश दुखी होकर अपना किनारा कर रही है और मैं समस्ता हूं क कि ये पुराना राजे रजवारा शाही जो है इसके खून में अभी तक भी है ये समस्ता नहीं कि लोक तंतर और प्रजा तंतर है जिसको चाहे कहे दे कि इनका गला काट दो मात कड़ी लगा दो अंदर कर दो खुद अंदर होने वाले हैं हो सकते हैं अंदर हो जाएं ये औ होगा आने वाले हिमाचल प्रदेश विधानसाबाद चुनाव के लिए जो मुख्य मंत्री आगे जाके बनेंगे राहुल गांदी यहां मंडी में आके ये भी कह गे कि साथमी वार भी इनको बनाएंगे वो जानते नहीं थे कि दागी हो चुका है कलंकित हो चुका है कि इस मात्मा गांदी नहरू जी सरदार पटेल मौला नाजाद कैसे महन महन नेता हुए नेता जी सुबाश चिनर पूर ये वरास्त में इतना कुछ हमने डाला पर इसने तो सारा खो दिया इसने तो ठुकरा दिया सारे असूल से दानत वगरा तो कब तक यहां के जो कॉंगर्स प पार्टी को खतम करके जाएंगे बर्बाद करके जाएंगे